प्रस्ण तरी प्रस्ण एक आपने मुझे जो किताबे भेजी हैं उसे में पढ़ता आया हूँ और येश्यू के बप्तिस्मा के बारे में आपका विजार मुझे बहुत ही अच्छा लगा क्या आप मुझे बताएंगे कि येश्यू मसी के बप्तिस्मा, मुरुत्यू और पुनुरुत्थान के साथ हमारा क्या संबन्ध है उत्तर सबसे पहले हमें इबरानियो 6 और वचन 2 में लिखे बप्तिस्मा के सिध्धान के और ध्यान देना चाहिए बाइबल के मुताबिक तीन अलग अलग बप्तिस्मा है पश्चताप के लिए योहन्ना बप्तिस्मा देने वाले का बप्तिस्मा येश्यू मसी ने योहन्ना बप्तिस्मा देने वाले से पाया हुआ बप्तिस्मा और वीदी के मुताबिक हमारा पानी का बप्तिस्मा हम जो बप्तिस्मा लेते हैं वो येशु के बप्तिस्मा पर हमारे विश्वास की कबूलात है कहना का मतलब यह है कि हम विश्वास करते हैं कि येशु ने हमारे सारे पापो को उठाने के लिए बप्तिस्मा लिया और उसका मुल्य चुकाने के लिए क्रूस पर मरा, यहां कबूल करने के लिए हम बप्तिस्मा लेते हैं। अब आप मत्ति रचित सु समाचार, अध्याई 3, वचन 15 समझ सकते हैं। जहां लिखा है कि अब तो ऐसा ही होने दे क्योंकि हमें इसी रिटी से सब धार्मिक्ता को पूरा करना उचित है। यहां अब तो का मतलब है कि यहना बप्तिस्मा देने वाला मनुश्य जाती के प्रतिन इदी के द्वारा बप्तिस्मा लेकर येश्व ने जगत के सारे पापों को उठा लिया। वह पाप की जाल में से हमें बचाने के लिए परमेश्वर की योजना थी। परमेश्वर ने हम सफों के अधर्म का बोज उसी पर लाद दिया और हमें उसकी धार्मिक्ता दी है। यहां धार्मिक्ता का मतलब है ग्रीक में दिकायो सुने जो उचितता और न्याय भी संकेत करता है। वह हमें कहता है कि येश्वर ने हाथ रखने वाले बप्तिस्मा के द्वारा हमारे सारे पापों को उचित रिती से ले लिया है। हमने येशु के बप्तिस्मा कुरूस पर उसके मुरुत्यू और उसके पुनुरुथान पर हमारे मजबूत विश्वास के कारण उधार पाया है बप्तिस्मा के आत्मिक खत्ने का सामर्थियर जो हमारे रिदई से सारे पापों को दुर करता है और हमारे रिदई के पापों को साफ करता है इसलिए प्रियरित पत्रस ने पिंते कुस्त के दिन कहा कि मन फिराओ और तुम में से हर एक अपने अपने पापों की क्षमा के लिए येशु मसी के नाम से बप्ति समाले तो तुम पवित्र आत्मा का दान पाओगे येशु के नाम पर विश्वास करने के द्वारा सारे पापों को अपने रिदय में पापों की माफी पानी चाहिए उसके नाम का क्या मतलब है? वहाँ पुत्र जनेगी और तो उसका नाम येशु रखना क्योंकि वह अपने लोगों का अपने पापों से उध्धार करेया यसे मतिरती सुसमाचार अध्याए एक वचनी किस में लिखा है येशु के नाम का मतलब है उध्धार करता जो अपने लोगों को सारे पापों से बचाएगा कैसे वो हमें अपने सारे पापों से बचाएगा येशु ने अपने बबतिस्मा और क्रूस पर अपने मुरुत्यू के द्वारा हमें बचाया है जब येशु के प्रेरितों ने सुसमाचार का प्रचार किया था तब उन्होंने येशु के बप्तिस्मा और कुरूस के स्पस्ट समझ का यकीन दिया था इसलिए उन्होंने सच्चा सु समाचार सिखाया और फिर जितनोंने उसमें विश्वास किया था उनको बप्तिस्मा दिया था इसी रिती से हमने बाहिय अंगिकार करने के लिए बप्तिस्मा लिया था कि हम येश्यू के बप्तिस्मा और मुर्त्यू पर दिल की गहराई से विश्वास करते हैं अब हमने बप्तिस्मा लिया तब हमने अंगिकार किया आपका धन्यवाद प्रभू आपने अपने बप्तिस्मा के द्वारा मेरे सारे पापो को ले लिया मेरे लिए मरे और मुझे बचाने के लिए फिर से जीवित हुए मैं आपके सूसमाचार पर विश्वास करता हूँ येशु के बप्तिस्मा और कुरूस पर उसके मृत्यू पर हमारे विश्वास के चिन्ह के रूप में हमें सेवक के द्वारा पानी का बप्तिस्मा दिया गया था इस तरह आरम की कलिस्या के संतों ने अपने विश्वास के सबुत के तौर पर बप्तिस्मा लिया था फिर उन्होंने सूसमाचार में अपने विश्वास का अंगीकार किया और छुटकारा पाया यानि कि पापों की माफी पाई उद्धार पाने के लिए बप्तिस्मा की वीदी बहुती जरूरी नहीं है भले ही वह हमारे विश्वास को स्पॉस्ट करने के लिए महत्वपूर्णा है लेकिन पानी के बप्तिस्मा को हमारे विश्वास के साथ कोई लेना देना नहीं है हम केवल पानी और लहु के सूसमाचार पर विश्वास करके उद्धार पा सकते हैं बाइबल बताती है कि जब हम येश्यू के बप्तिस्मा पर विश्वास करते हैं, तब हम येश्यू मसी में बप्तिस्मा लेते हैं, तो फिर कैसे हम उसमें बप्तिस्मा पा सकते हैं, वह केवल तभी संबव है जब हम अपने विश्वास के द्वारा उसके बप्तिस्मा पर व बबतिस्मा के द्वारा हमारे सारे पापों को उठा लिया था। उसकी मृत्यू हमारे अप्रादों के लिए नियाई था। इसलिए हम भी उसके साथ कुरूस पर मर गए। दूसरे सब्दों में हमारा सरीर जो मृत्यू तक पाप करता है वह पाप में मर जाता है। और येश् मृत्यू के पाप का पुनुरुथान नहीं है लेकिन वह हमें परमेश्वर की संतान और पवित्र व्यक्ति के तौर पर नया जन्म पाने के लिए अनुमती भी देता है जो उसके संमुक पवित्र और पाप रहित है यदि हमने उसके बप्तिस्मा पर विश्वास करने के द्वारा हमारे पापों को उसके उपर नहीं डाला होता तो उसका मृत्यू और पुनुरुथान का कोई मतलब नहीं होता उसका हमारे उध्धार के साथ कोई लिना देना नहीं होता जिन्होंने विश्वास के द्वारा अपने सारे पाप उसके उपर डाले हैं वे उसके क्रूस पर मृत्यू के साथ एक हुए हैं जो उनको धर्मी के तौर पर नया जिन्म पाने की अनुमती देता है हालाकि जिनों ने उसके बप्तिस्मा पर विस्वास ना करने के द्वारा अपने पापों को उसके उपर नहीं डाला उनका उसकी मृत्यू और पुनुरूठान के साथ कोई संब्ध नहीं है जैसे हम साधी के समारों के द्वारा पती-पत्नी को कानूनी तोर पर कबूल कर सकते हैं, वैसे ही विश्वास योग का बप्तिस्मा विश्वास योग्य है संतों का बप्तिस्मा अंद्रूनी विश्वास की बाहिय गोष्णा है जब हम परमेश्वर, संत और जगत के सामने उसके बप्तिस्मा और कुरुस पर हमारे विश्वास की गोशना करते हैं, तब हमारा विश्वास ज्यादा ही स्तिर बनता है यदि हम युहना बप्तिस्मा देने वाले के द्वारा येशु ने लिए हुए बप्तिस्मा का सही मतलब नहीं समझते हैं तो हमें ऐसा विश्वास नहीं करना चाहिए, कि यदि हम उसके बबतिस्मा और उसके महत्वप पर विश्वास नहीं करेंगे, तो भी हम बजजाएंगे। भग केवल सैतान की बनाई हुई एक यूजना है। प्रश्ना नंबर दो उतर वास्तों में यह हमारे मूल स्वभाव की वज़े से है कि हम सुरुआत से पाप करते आये हैं इसलिए बाइबल बताती है कि रोमियो की पुस्तक अध्याई तीन वचन दस कोई धर्मी नहीं एक भी नहीं इसलिए फ्रेरित पॉलूस परमेश्वर के आगी कबूल करता है कि यह बात सच और हर प्रकार के मानने के योग्य है कि मसी येशु पापियों का उध्यार करने के लिए जगत में आया जिन में सबसे बड़ा मैं हूँ पहला तीमुतियूस अध्याई एक वचन पंद्रा और आगे पॉलूस रोमियो की पत्री अध्याई तीन वचन 21 से 24 में कहता है परन्तु अब व्यवस्ता से अलग परमेश्वर की वहधार्मिक्ता प्रगट हुई है जिसकी गवाही व्यवस्ता और भविश्य वक्ता देते हैं अर्थात परमेश्वर की वहधार्मिक्ता जो येश्व मसी पर विश्वास करने से सब विश्वास करने वाले के लिए है क्योंकि कुछ भेद नहीं इसलिए कि सब ने पाप किया है और परमेश्वर की महिमा से रही थै परन्तु उसके अनुगर से उस छुटकारे के द्वारा जो मसी येश्व में है सेंत में धर्मी ठहराय जाते है परमेश्वर की धार्मिक्ता का मतलब है कि युहन्ना बप्तिस्मा देने वाले ने येश्व को यरदर में बप्तिस्मा दिया जब उसने बप्तिस्मा लिया तब उसने युहन्ना से कहा अब तो ऐसा ही होने दे, क्योंकि हमें इसी रिती से सब धार्मिकता को पूरा करना उचीत है. जब मनुष्य जाती के प्रती निदी योहना बपतिस्मा देने वाले ने येश्यू का बपतिस्मा दिया, तब उसने बहुत ही नियाई और उची तरीती से जगत के पापों को अपने उपर ले लिया इस तरह येश्यू को बब्तिस्मा देने के दूसरे दिन युहन्ना बोला देखो यह परमेश्वर का मेमना है जो जगत का पाप उठा ले जाता है तो फिर यहां जगत के पापों का क्या मतलब होता है वह है पृत्वी के पहले मनुस्य यानि की आदम और हवा से लेकर पृत्वी पर जो आखरी मनुस्य होगा वे सबी मनुस्यों के सारे पापों को दर्साता है भुतकाल के लोग जगत के लोग थे वरतमान के लोग भी जगत के लोग है और जो भविश्य में आने वाले हैं वे भी जगत का एक भाग है येशु ने जो अलफा और ओमेगा है उसने सारे समय के पापों के लिए एक बलिदार अरपन किया यर्दन में उसके बप्तिस्मा लेने के द्वारा और कुरूस पर मरने के द्वारा एक ही बार हमेशा के लिए उसने जगत के सारे पापों को सहन किया और हमें इसी रिती से पवित्र किया गया है बाइबल स्पष्ट रिती से दर्शाती है कि उसी इच्छा से हम येशु मसी की दे के एक ही बार बलिदान चड़ाये जाने की द्वारा पवित्र किये गया है ध्यान दिजिए कि यह पूर्ण वर्तमान काल में लिखा गया है जिस पल हमने परमेश्वर में विश्वास किया तब से लेकर अब तक और हमेशा के लिए हमें पूर्ण रिती से पवित्र और पाप रहित किया गया है क्योंकि परमेश्वर सर्वसामर्थी है इसलिए वहां अपनी नजर में जगत का आरंभ और अंत देख सकता है हलाकि उसने बप्तिस मा लिया उसे तकरीबन 2000 साल बीच चुके हैं उसने जगत के आरंभ से अंतक मनुश्य ने किये सारे पापो को उठा लिया था इसलिए क्रूस पर मरने से पहले उसने कहा पूरा हुआ उसने तकरीबन 2000 साल पहले जगत के सारे पापो को उठा लिया था और उन सारे पापो को धोने के लिए वह क्रूस पर मरा हमने उद्धार पाया उसके बाद भी हम पाप करते हैं क्योंकि सरीर कमजूर है उसके बावजूद भी येश्यू ने अपने बबतिस्मा और कुरूस पर न्याई सहन करने के लिए हमारे सारे पापों को अपने उपर उठा लिया और उसके द्वारा भुदकाल, वर्तमान और भविश्य के सारे पापों से चुटकारा दिया यहाँ परमेश्वर का संपूर्ण और न्याई उध्धार है यदि येश्व ने हमें भविश्य में जो पाप करने वाले थे उसका चुटकारा नहीं दिया होता तो एक भी मनुश्य हर दिन के पापों से चुटकारा नहीं पाया होता क्योंकि रोमियो अध्याई 6 वचन 23 में लिखा है क्योंकि पाप की मजदोरी तो मृत्यु है जब याकुब और ऐसाओ अपनी मा के गर्भ में थे तब उन्होंने कुछ भी सही या गलत करने से पहले ही परमेश्वर ने उनको दो देशों के रुप में अलग कर दिया था और याकुब को प्रेम किया लेकिन ऐसाओ को धिकारा और कहा बड़ा छोटे को आदिन होगा यह भाग दर्शाता है कि परमेश्वर के उध्धार के हमारे कारियों से कोई लिना दिना नहीं है लेकिन वो उन लोगों को दिया गया है जो उसके बप्तिस्मा और कुरूस पर उसकी मृत्यू में परमेश्वर के स्रंपूर्ण उध्धार पर विश्वास करते हैं हम मनुश्य जिस पल पैदा होते हैं तब से मृत्यूतत पापी मनुश्य के रुप में नरग के लिए नियोजित किये जाते हैं लेकिन परमेश्वर ने हमारे पापों को पहले से ही देख लिया था और येश्व के बप्तिस्मा और कुरूस के द्वारा हमारे सारे पापों को धो दिया था क्योंकि वहां हमें प्रेम करता है हम आश्रिशीत समय में जी रहे हैं येश्वर भविश्य वक्ता ने अध्याई 40 वचन 2 में कहा है कि येश्व के बप्तिस्मा और कुरूस के सूसमाचार के द्वारा हमारी पाप की गुलामी का समय पूरा हुआ है इसलिए जो कोई भी सूसमाचार पर विश्वास करेगा वह अपने सारे पापों से छुटकार पाएगा प्रभु कहता है कि जो वाचा में उन दिनों के बाद उनसे मान दूँगा वह यह है कि मैं अपने नियमों को उनके रदे पर लिखूँगा और मैं उनके वीवेक में डाल दूँगा फिर वह यह कहता है मैं अपने पापों को और उनके अधर्म के कामों को फिर कभी स्मरन न करूँगा और जब इनके ख्षमा हो गई है तो फिर पाप का बलिदान नहीं रहा अब परमेश्वर हमारे हर दिन के पापों के लिए हमारा न्याई नहीं करता क्योंकि उसने येश्व के द्वारा मनुश्य जाती के सारे पापों को धो दिया है और उसका न्याई भी कर दिया है परिणाम के तोर पर हमारे जीवन में पाप करने के बावजुद भी हम पाप रही त्न्याई और उसके तौर पर आने वाले प्रभु का इंतिजार कर रहे हैं और उसके वचन का पालन कर सकते हैं उत्तर युहन्ना बप्तिस्मा देने वाला परमेश्वर का सेवक था जिसका जन्म येश्व के जन्म से 6 महिने पहले हुआ था और मलाकी में भविश्यवाने की गई थी कि वहाँ पुराने नियम का आखरी भविश्यवक्ता होगा मलाकी अध्याई 4 वचन 4 से 6 मिरे दास मुसा की व्यवस्ता अर्थात जो जो विधी और नियम मैंने सारे इसराइलियों के लिए उसको होरव में दिये थे उनको स्मरन रखो देखो यहवा के उस बड़े और भयानत दिन के आने से पहले मैं तुम्हारे पास एलिया नभी को भेजूँगा वह माता पिता के मन को उनके पुत्रों की और और पुत्रों के मन को उनके माता पिता की और फेरेगा ऐसा नहो कि मैं आकर पुत्रों का सत्यनास करूँ जब येशु का जन्म हुआ तब इसरायल के लोगों ने परमेश्वर की वाचा के वचनों को छोड़ दिया था और अन्य जाती के देवताओं की आराधना करते थे वे बलिदान के लिए अंधे और कलंकित पशों की बली चड़ाते थे और परमेश्वर के मंदिर को व्यापार का अड़ा बना दिया था मुसा और भविश्यवक्ताओं के नियम में येशु मसी के बारे में भी भविश्यवानी की गई है व्यवस्ता मनुश्यों को पापों की पहचान कराती है और बताती है कि वे कितने पापी है व्यवस्ता की किताद में लिखी गई आगनाओं में से केवल आगना का भी पालन ना करना पाप है पुराने नियम में कोई पापी जिसने व्यवस था कि किसी भी आगना का अनादर किया था तो वह मिलाफवाले तंबू के पाप बली लेकर नहीं जा सकता था और अपने पापों को बकरे के उपर डालने के लिए उसके सर पर अपने हाथ रखता था और पापों की माफी के लिए पाप बली को मरना था और फिर से परमेशर के साथ जूर सकता था फिर याजग उसका थोड़ा लहू लेता था और होम बली की वेदी के सिंगों पर रखता था और बाकी बचा हुआ लहू वेदी के नीचे बहा दिता था उसके बावजुद भी इसराइल के लोग अपने हर दिन के अंगीनत बलिदानों के बावजुद भी अपने सारे पापों से चुटकाना नहीं पा सकते थे इसलिए परमेश्वर ने उनके लिए हमेशा के लिए एक नियम बनाया प्रायश्रित का दिन यह वो दिन था जब परमेश्वर साथवे महिने के दसवे दिन उनके वारसिक पापों की माफी देता था उस दिन महायाजक हारुन दो बकरों को लेता और उनके लिए चिट्थिया डालता था एक यहवा के लिए और दूसरी अजाजिल के लिए उसके बाद इस्राइल के सारे वारसिक पाग बकरे के पर डालने के लिए वह यहवा के लिए बकरे के सिर पर हाथ रखता था फिर हारुन उसे मार डालता था और उसका लहू लेकर साक्षे कोस के उपर और साक्षे कोस की आगे साथ बार चिड़कता था जब वो पवित्र स्थान के लिए प्रायश्रित पूरा करता फिर वो दूसरे पसु को औरपन करता था वह जीवित बकरे के सिर पर अपने हाथों को रखता और इसराइल के वार्शिक पापों को कबूल करता इस पध्धती के द्वारा उनके सारे वार्षिक पाप बकरे के उपर डाले जाते और नियुक्त की हुए मनुश्य के द्वारा उसे जंगल में भेज दिया चाता था इस रिती से इस्राइल के लोग उसके अपने वार्षिक पापों से छुटका रहा पाते थे हाला कि पुराने नियम के अनुसार अर्पन किये गए बलीदानों से जो सालों साल निरंतर बलीदान चड़ाते थे वे शंपूर्ण नहीं बन सकते थे वह केवल आने वाली अच्छी वस्तों का प्रतिबीम था इस्राइल के लोगों ने उद्धार करता येश्व मसे का इंतजार नहीं किया उसके बदले उन्होंने पापी शंसार में अन्य जातियों के देवताओं की आराधना की पुराने नियम के भविश्य वक्ताओं के वचन को छोड़ दिया इस तरह परमेश्वर ने भविश्य वाने की इस्राइल के लोग परमेश्वर की और वापस मुड़े इसलिए उन्होंने उनके रदयों को पुनस्तापिक करने के लिए और येशु मसी को स्विकार करने के लिए उनके रदयों को तयार करने वह युहना बप्तिस्मा देने वाले को भेजेगा युहना बप्तिस्मा देने वाले ने येशु मसी को बप्तिस्मा देने से पहले उसके उसने जंगल में इसरायल के लोगों को पश्रताप का बप्तिस्मा दिया था उनको पानी से बप्तिस्मा देने का उसका उद्दिश्य उनको इंतजार करवाना और येशु पर विश्वास करवाना था उसने सिखाया कि उसके उपर हाथ रखकर जगत के सारे पापो को उस पर डालने के हृती के द्वारा उद्धार करता को बक्तिस्मा दिया जाएगा और फिर उनको सारे पापो से बचाने के लिए वह कुरूस पर चड़ेगा उसने कहा कि येशु आएगा और भुदकाल के अपूर्ण बलिदान को ले लेगा और अपने सरीर से अनन्त बलिदान चड़ाएगा जैसे पुराने नियम की पत्ति के अनुसार इसराईल को लोग निसकलन पाप बलिद को लेकर उसके सिर पर अपने हाथ रखने के द्वारा चुटकारा पाते थे वैसे ही येशु आके अपने बप्तिस्मा के द्वारा हमारे सारे पापो को ले लेगा कई इस्राइलियों ने अपने पाप कबुल किये पश्यताप किया और उसके द्वारा बप्तिस्मा लिया पश्यताप का मतलब होता है व्यक्ति के मन का परमेश्वर की और वापस मुड़ना पूराने नियम की वेवस्ता को याद करते वह यहना के पास आये और कबुल किया कि वे आश्राहिन पापी थे जिन्होंने मृत्यू के समय तक पाप किया था उन्होंने यहाँ भी कबुल किया कि वे अपने अच्छे कर्मों के द्वारा स्वर्ग में प्रवेस्थ नहीं कर सकते और उनके मन येशुकी और वापस मोडे जो उनके पापों को एक ही बार में हमेशा के लिए दूर करने वाला था और स्वर्गस राज्य का दर्वाजा खोलने वाला था इस्राइल के लोगों को युहना बप्तिस्मा देने वाले ने दिया हुआ बप्तिस्मा निम्न लिखित था वहाँ उन्हें अंगिकार करने देता था कि उन्होंने जीवन भर में कितने पाप किये हैं पश्रताप करने दिया और जब वह उन्हें बप्तिस्मा दे रहा था तब अपने याने की महाजक और मनुष्य जाती के प्रतिनीदी के द्वारा जो बप्तिस्मा देने वाला था और उनके पापों से उनको बचाने के लिए क्रूस पर चड़ने वाला था वह येशु मसी की मतिरचिसु समाचार अध्याय 3 वचन 11 में लिखा है, इसलिए युहना ने लोगों से कहा कि मैं तो पानी से तुम्हें मन फिराव का बप्तिस्मा देता हूँ, परंतु जो मेरे बाद आने वाला है, वह मुझसे सक्की साली है, मैं उसकी जूती उठाने के योग्य नहीं, वह तुम्हें पवित्र आत्मा और आग से बप्तिस्मा देगा, युहना बप्तिस्मा देने वाले ने लोगों के मन येशु की और मोड दिये, और उनको गवाईयों की दी येशु जगत के सारे पापो को उठा लेगा, और उनके लिए मर जाएगा, इस तरह येशु ने येशु का बप्तिस्मा जरूरी है, ऐसी समझ सू समाचार में से येशु के क्रूस पर की मृत्यू को रद कर देगा, उत्तर, येशु का बप्तिस्मा और क्रूस पर उसके मृत्यू दोनों का हमारे उधार के लिए एक जैसा महत्व है, हम ऐसा नहीं कह सकते कि एक से दूसर पर मरा, इसलिए उन्हें माफी मिलती है, लेकिन वो केवल क्रूस नहीं है, जिसके द्वारा येशु ने जगत के पापों को उठा लिया, वह येशु के बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा पाया, और जगत के सारे पापों को अपने पीट पर उठा लिया, इसलिए क कुरूस पर उसकी मृत्यू हमारे पापों का नियाई था। येश्रु के बप्तिसमा के बिना केवल कुरूस पर विश्वास करना बलिदान के सीर पर हाथ रखे बिना परमेश्वर को बलिदान चड़ाने जैसा है। जो लोग ऐसा बलिदान चड़ाते हैं वे छुटकारा नहीं पा सकते क्योंकि ऐसा बलिदान बिना नियम का बलिदान है जो परमेश्वर के द्वारा ग्रहन नहीं किया जा सकता था। ग्रहन किया जाएगा। तो वैसे विश्वाश के द्वारा हम पापों की माफी नहीं पा सकते। आज के मसीही लोग जो विश्वास करते हैं उसमें से सबसे गलत बात यहा है कि वे केवल येश्वु उनका उद्धार करता है ऐसा कबूल करने के द्वारा उद्धार पाएंगे। क्योंकि पर्मेश्वर प्रिम है, बाईबल निश्चित रूप से हमें बताती है कि जो कोई प्रभु का नाम लेगा भा उद्धार पाएगा, फिर वो हमें ऐसा भी कहता है कि जो मुझसे हे प्रभु हे प्रभु कहता है, उन में से हर एक स्वर्ग के राजे में प्रवेशन कर यदि हम केवल येश्यु के नाम पर विश्वास करने के द्वारा बच जाए तो फिर पुराने नियम की बलिदान की पत्ति का नियम लिखने का और मत्ती रची सुसमाचार अध्याई 7 वच्चन 21 में जो नियम भंग करते हैं उनके बारे में कोई मतलब नहीं रहता हाला कि परमेश्वर के उध्धार का अद्भूत और संपूर्ण मार्ग बाईबल में स्पश्टरीती से दरसाया गया है वास्तों में हम लेवेवस्ता अध्याई 3 और 4 में स्पश्टरूप से देख सकते हैं कि पापी को अपने पाप बलिदान पर डालने के लिए उसके सिर पर हाथ रखना पड़ता था और उसे मारना पड़ता था और जब वो पाप बली और मेल बली का बलिदान चड़ाता था तब उसके लहुका चिर्काव करना पड़ता था हाथ रखे बिना बलिदान चड़ाना या कलंकित बलिदान चड़ाना प्रायशित के लिए वेवस्ता को तोड़ने जैसा था पूराने नियम और नय नियम दोनों के सब्दप एक दूसरे में पूरक है यरदन में येशु का बप्तिस्मा पूराने नियम में पाप बली के सिर पर हात रखने के बराबर है जब येशुनी यहन्ना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लिया तब उसने कहा अब तो ऐसा ही होने दे क्योंकि हमें इसी रिती से सब धार्मिक्ता को पूरा करना उचित है यहां सारी धार्मिक्ता का मतलब होता है न्याई और उचितता इसका मतलब है कि उस पद्धती के द्वारा येशु का पाप बली बनना उचित था उसके लिए यह भी उचित था कि वह बलिदान की पद्धती अनुसार सबसे उचित रीती से जगत के सारे पापों को उठाने के लिए हाथ रखने के रूप में यहना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा पाए वह पद्धती हाथ रखने और लहू से बनी थी जो परमेश्वर ने पूराने नियमे स्थापित की थी केवल क्रूस पर विश्वास करने का मतलब है कि उसके मृत्यू का हमारे पाप से कोई लिना देना नहीं है क्योंकि येश्वर के बप्तिस्मा के बगएर हमारे पापों को कभी उसके उपर नहीं डाला जा सकता था उसके लहु का परिणाम है कि वह हमारे पापों को धोने में सक्सम नहीं है इसलिए उसका लहु विश्वास हो कि रदय के पापों को धोने के लिए केवल तभी कारियरत होगा जब वे विश्वास करेंगे कि युहना बप्तिस्मा देने वाले ने अपने हाथ रखने के द्वारा उसे बप्तिस्मा दिया तब उनके सारे पाप येशु पर डाले गए इस तरह प्रेरित युहना ने गवाही दी थी कि जो विश्वास करता है कि येशु परमेश्वर का पुत्र है जो पानी और लहु के द्वारा आया वे जगत पर जई पाएंगे येशु पानी और लहु के द्वारा आया केवल पानी या लहु के द्वारा नहीं पूरे पवित्र सास्तर में येशु ने अपने चेलों को अपने सम्मंधित बातों को बताया है मुसा और सारे भविश्य वक्ताओं से उसने कहा उसने बताया कि पूराने नियम में पाप बली के रूप में वहाँ खुद था दाउद ने उसके बारे में भजन सहीता में कहा है तब मैंने कहा देख मैं आया हूँ पवित्र सास्तर में मेरे विश्य में लिखा हुआ है ताकि हे परमेश्वर तेरी इच्छा पूरी करूँ भजन सहीता अध्याई 40, भजन 7 और 8 परिणाम स्वरुप उसका बप्तिस्मा कुरूष को रद नहीं करता लेकिन वह कुरूष के मतलब को संपूर्ण और परिपूर्ण करता प्रभु के सू समाचार का बहत्वपूर्ण भाग है यह हमें ऐसा भी सिखाता है कि येशु के बप्तिस्मा और मुल्यवान लहू के बगैर हम छुटकारा नहीं पा सकते उध्धार पाने का मतलब यह है कि येशु के बप्तिस्मा और कुरूष के लहू पर विश्वास करने के जवारा आप पापों की माफी पाते हैं और पवित्र आत्मा की भेट प्राप करते है प्रस्टन नंबर पांच क्या आप मुझे पानी और आत्मा के सुर्समाचार को समझाएंगे उतर यदि हमारी सुई बहार कहीं खो गए तो हम उसे वहां खोजेंगे जहां वो खो गई है हाला की घर के अंदर उज्याला है इसलिए उसे अंदर खोजना नीरर्थक बात लगती है मैंने आज की कलिसया में वैसे ही नीरर्थक लोगों को देखा है जब वे विश्वासियों के पानी के बप्तिस्मा के अंतहिन बाइबल आधारित विवादों में आसानी से जुड़ आते हैं तब वे खुझ से यह महत्व पुना प्रस्टन नहीं पुछते कि क्यों योश्यों ने यहनना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लिया ऐसी आदत की वज़र से आज के मसीही समाज में बहुत सारे संप्रदाई और पंत हो चुके है ऐसे अंतहिन विवादों का अंत लाने के लिए हमें बिखरे हुए गाउं से बाहर निकलना चाहिए और वहां जाना चाहिए जहां हमारी सुईख हो गई है यदि हमें निस्ठा से सत्य की खोज करनी हो तो रुडिवादी धारनाओं को छोड़ना पड़ेगा क्योंकि हम उसे धर्म के गाउं में नहीं ढून पाएंगे क्यों प्रेरितों ने येशु के बबतिस्मा पर ज्यादा जुर दिया पानी और आत्मा के सुसमाचार का सत्य जो उन्होंने येशु से पाया था उसे पूरी दुनिया में प्रचार किया गया था येशु ने उत्तर दिया मैं तुझसे सच-सच कहता हूँ जब तक कोई मनुस्य जल और आत्मा से न जनमे तो वहाँ परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकता बाइबल हमें बताती है कि हमारे सारे पापों से हमें बचाने के लिए येशु पानी और आत्मा के द्वारा आया लहु का मतलब है क्रूस पर हुई उसकी मृत्यू तो फिर आपको आपके मुताबिक पानी का क्या मतलब है क्यों यूहना बप्तिस्मा देने वाले ने येशु को बप्तिस्मा दिया क्यों उसने अपने बप्तिस्मा के पहले घोसित किया कि आप तो ऐसा ही होने दे क्योंकि हमें इसी रिती से सब धार्मिक्ता को पूरा करना उचित है मैं उम्मिद करता हूँ कि आप पानी और आत्मा के सू समाचार को समझते हैं और विश्वास करते हैं खास तोर पर येश्यू के बप्तिस्मा को यहां उसने अपने चेलों को पानी और आत्मा के सू समाचार के बारे में दिया हुआ सपस्टिक करन है जब प्रेरित सू समाचार का प्रचार करते थे तब वे येश्यू के बप्तिस्मा पर विशेस जोर देते थे प्रेरित पॉल उसने कहा पहली कुरंतियों की पत्री अध्याई 15 वचन 3 और 4 इसी कारण मैंने सबसे पहले तुमें वही बात पहुचा दी जो मुझे पहुची थी कि पवित्र सास्तर के वचन के अनुसार येश्यू मसी हमारे पापों के लिए मर गया और गाणा गया और पवित्र सास्तर के अनुसार तीसरे दिन जीवी उठा उसका मतलब है कि पवित्र सास्तर के अनुसार हमारे पापों के लिए मर गया उसका मतलब है कि पुराने नियम में परवेश्वर के द्वारा दी गई पधति के मुताबिक उसका मृत्यू हमारे सारे पापों का प्रायश्रित करता है पुराने नियम के प्रकाशन और वाचा के अनुसार वह हमारे लिए मरा इब्रानियों की पत्री अध्या एक वचन दस में लिका है कि व्यवस्था जिसमें आने वाली अच्छी वस्तों का प्रतिबिम्ब है आईए हम लेवे विवस्ता अध्या एक वचन तीन और पांच में विशिष्ट बलिदानों को देखे एक पापी को अपने पापों के प्रायस्टिक के लिए होम बली की तीन शर्तों को पूरा करना चाहिए पहला वहां निश्कलंक बलिदान चड़ाए जो लेवे विवस्ता अध्या एक वचन तीन में पाया जाता है दूसरा उसे बलिदान के सीर पर अपना हाथ रखना यहां हमें परमेश्वर के नियमों को स्पस्ट करना चाहिए बलिदान के सिर पर हाथ रखना उसके उपर पापों को डालने का परमेश्वर का नियम था जो लेवी विवस्ता अध्याए एक वचन चार में पाय जाता है तिसरा अपने पापों को प्रायश्रित के लिए उसे मारना पड़ता था जो लेवी विवस्ता अध्याए एक वचन पांच में पाए जाता है प्राशित के दिन हारुन अपने दोनों हाथ जीविद बकरे के सिर पर रखता था और इसराइल के लोगों के सारे पापों के सम्मन्दित उनके अन्यायों और अपराधों को कबूल करता था और उन्हें बकरे के सिर पर डालता था उस समय हारुन इसराइल का प्रतिनिदी था वह अकेला बकरे के सिर पर अपने हाथों को रखता था और इसराइल के लोगों के तकरीबन 20-30 लाख लोगों के सारे वार्सिक पाप उसके उपर डालता था पुराने नियम का बलिदान आने वाली अच्छी वस्तों का प्रतिबिम था पवित्र सास्त्र अनुसार हमें पवित्र करने के लिए येश्यू ने परमेश्वर की इच्छा के मुताबिक अपना बलिदान दिया सबसे पहले परमेश्वर का निर्दोस मिमना बनने के लिए येश्व देहे में आया वह परमेश्वर का इकलोता बैटा है और वह उसके तत्व की छाप है इस तरह वह सारे मनुश्यों की पाप बली के लिए उचित है दूसरा युहना बबतिस्मा देने वाले ने येश्व को यरदन में बबतिस्मा दिया बबतिस्मा हाथ रखने की रिती से दिया है और युहना बबतिस्मा देने वाला हारुन का वंसज और मनुश्य जाती का प्रतिनिदी है जब यहन्ना ने अपने हाथ येशु मसी के सिर्पर रखे तब परमेश्वर ने स्तापित की हुई व्यवस्था के मुताबिक जगत के सारे पापो को उसके उपर डाल गया येशु ने यहन्ना से कहा अब तो ऐसा ही होने दे क्योंकि हमें इसी रिती से सब धार्मिक्ता को पूरा करना उचीत है और उसे वब्तिस्मा दिया अंत में हमारे सारे पापों को उसके उपर डाला गया दूसरे दिन युहन्ना कहता है देखो यहाँ परमेश्वर का मेमना है जो जगत का पाप उठा ले जाता है तीसरा येश्वर हमारे सारे पापों की माफी के लिए कुरूस पर मरा और कहा पूरा हुआ परमेश्वर के सनमुख हमें धर्मी बनाने के लिए वह मुरुत्यू में से पुनुरुत्तित हुआ याद रखे कि पाप बली पापों की माफी के लिए चड़ाया जाता था पापी उसे मारे उसके पहले उसे उसके सिर पर हाथ रखना पड़ता था यदि वह एक बीच चीज करना भूल जाए तो वह व्यवस्था को तोड़ने की वज़ल से चुटकारा नहीं पा सकता था यदि एक मसीही व्यक्ति को पता नहीं है कि उसके बप्तिस्म का क्या मतलब है तो ऐसे व्यक्ति के लिए दिल में पाप है और वह केवल अपने विश्वास से उद्धार नहीं पा सकता ज्यादा तर मसीही लोग उसके आधे धर्मी कार्य को ही जानते है प्रेरित युहना अपनी पत्री में सूसमाचार को स्पस्ट करता है पहला युहना अध्याए 5 वचन 6 में लिखा है यही है वह जो पानी और लहू के द्वारा आया था अर्थात येशु मसी वहन न केवल पानी के द्वारा वरन पानी और लहु दोनों के द्वारा आया था बाइबल में ऐसे कई सारे भाग है जो हमारे उधार के लिए उसके धर्मी कारिय कितने महत्वपुन्न है उस बात का समर्थन करते हैं और मसी ही लोगों को पानी और आत्मा के सुसमाचार की और वापस मुड़ना चाहिए झाल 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 झाल